आपसे एक मज़ेदार सवाल पूछूं, क्या आपने भूत देखा है? आप बोलोगे ऐसे कैसे, ये तो सिर्फ दिमाग का भ्रम है, हकीकत से इसका कोई लेना देना नहीं। लेकिन यकीन मानिए भूत होता है और वो बचपन से हमारे कंधे पे विक्रम के बेताल की तरह लटक कर सफर कर रहा है। लेकिन ये भूत सफेद साड़ी या फिर लंबे बाल रखने का शौकीन नहीं है, बल्कि ये तो एक छोटी सी किताब की शक्ल में हमारी जिंदगी में शामिल हो जाता है। जी हाँ, ये भूत कोई और नहीं बल्कि पांच खतरनाक अक्षरों से बनाया गया शब्द मैथ्स है, जिसका फुल फॉर्म मेरे हिसाब से तो मेरी आत्मा तुम्हें हमेशा सताएगी होना चाहिए, क्योंकि बचपन से लेकर कॉलेज तक इस राक्षस ने हजारों लाखों बच्चों को सपनों में आकर खूब डराया है। तो बस आज इस भूत पे काबू पाने वाली एक सुपर हीरो के साक्षात दर्शन करने का मौका मिलेगा, जो मेरी आपकी तरह मैथ्स नाम का शब्द सुनकर उल्टे पांव दौड़ नहीं लगाती, बल्कि मैथ्स इनके चरणों में गिरकर सौ बार मत्था टेकता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Diksha, welcome to filmi review of Shakuntala Devi. सबसे पहले सबसे जरूरी बात, फिल्म के दर्शन आपको Amazon Prime पे हो जाएंगे। बस दो घंटे की लंबी क्लास के बाद आपके अंदर घुसकर बैठा हुआ मैथ्स नाम का डर हमेशा हमेशा के लिए आपकी जिंदगी से आजाद हो जाएगा। फैमिली के साथ बिल्कुल देख सकते हो। फिल्म में ऐसा कुछ भी अडल्ट सीन या फिर अब्यूजिव लैंग्वेज का इस्तेमाल नहीं किया गया है जिनके लिए आपको आंख कान बंद करने का नाटक करना पड़े। इस बार कहानी एक छोटी सी बच्ची के साथ शुरू होती है जो अपने अंदर छुपे हुए एक अजीब से जादू से पूरी तरह अनजान है, जिसमें मैथ्स का कोई भी टेढ़ा मेढ़ा सवाल देखते ही जवाब अपने आप कुछ सेकंड के खेल में उसकी जुबान पे प्रकट हो जाता है। एक ऐसा खतरनाक टैलेंट जो उसको छोटे मामूली गांव से बाहर निकालकर सीधा विदेशों में बैठे हुए बड़े बड़े मैथ्स के ज्ञानी गुरुओं के बीच में पहुंचा देता है, जो शकुंतला की तारीफ में शब्द ढूंढने के चक्कर में पूरी तरह हक्का बक्का रह जाते हैं। लेकिन असली पहचान मिलती है जब दुनिया के सबसे तेज भागने वाले कंप्यूटर का मुकाबला shakuntala devi के दिमाग के साथ होता है, जिसमें दोनों के जवाब अलग अलग निकलने के बाद आखिरी में जीत शकुंतला के नाम लिखी जाती है, जिसके बाद उनका नाम ह्यूमन कंप्यूटर पड़ जाता है। इस तरह आइंस्टाइन और आर्यभट्ट के साथ shakuntala devi का नाम भी इतिहास के पन्नों में दर्ज हो जाता है, जो अपने अंदर पलने वाले टैलेंट का इस्तेमाल करके हमारे देश का झंडा पूरी दुनिया में सबसे ऊंचा लहरा देती हैं। कहानी में ट्विस्ट आता है जब शोहरत की ऊंचाइयों पर पहुंचने के बाद शकुंतला की जिंदगी में प्यार नाम के शब्द की एंट्री होती है, जो धीरे धीरे उनको मैथ्स की किताबों से बाहर निकालकर परिवार के अजीबोगरीब पहेलियों के बीच लाकर फंसा देता है। एक मासूम से चेहरे वाली खुद के शरीर से पैदा हुई बच्ची या फिर मैथ्स के सवालों की दुनिया, आखिर shakuntala devi का प्यार किसको अपनी आखिरी मंजिल चुनने का फैसला करेगा? एक इंसान के दिमाग में ऐसा क्या छुपा हुआ है जो एक विश्व प्रसिद्ध मशीन को मात देने की ताकत रखता है? क्या shakuntala devi वाकई मैथ्स की जादूगर है या फिर कोई धोखा है जिसको हमारी आंखें पकड़ने में चूक गई हैं? और सबसे बड़ा सवाल, इस दुनिया में हम जन्म तो अकेले लेते हैं, लेकिन जब खुद से चुने गए रिश्तों का बोझ आपके सपनों पर भारी पड़ने लगे तो खुद के लिए जीना या फिर परिवार को सबसे आगे रखना, आपका जवाब क्या होगा? टेंशन मत लीजिए, shakuntala devi देखिए, मैथ्स के साथ साथ जिंदगी नाम के सब्जेक्ट में भी अच्छे नंबरों से पास होने का शॉर्टकट मिल जाएगा। देखो, फिल्म को देखने के लिए सिर्फ एक नाम ही काफी है, Vidya Balan, जो इस फिल्म में अपने करियर की बेस्ट एक्टिंग परफॉर्मेंस देती हुई नजर आ रही हैं। मैंने शायद कभी नहीं सोचा था कि डर्टी पिक्चर का लेवल कभी मैच हो पाएगा, लेकिन इस बार उन्होंने एक्टिंग के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। उनके हंसने के तरीके से लेकर बड़े बड़े सवालों को देखने के बाद उनके चेहरे पे आने वाली चमक, हर एक चीज़ उनके अंदर मौजूद shakuntala devi की चीख चीख कर गवाही देती है। आपने मैथ्स में, साइंस में, इंग्लिश में पीएचडी के बारे में ज़रूर सुना होगा, लेकिन इस फिल्म को देखने के बाद आपको यकीन हो जाएगा कि विद्या ने shakuntala devi के किरदार में पीएचडी की डिग्री हासिल कर ली है और वो भी नंबर वन की ट्रॉफी के साथ। जिस तरीके से वो फिल्म में पूरे कॉन्फिडेंस के साथ किसी और की जिंदगी को रिक्रिएट करने का रिस्क उठाती हैं, वो शायद उन बॉलीवुड एक्ट्रेस के चेहरों पर जोरदार तमाचे की तरह है जो दो कौड़ी के बिकाऊ अवार्ड्स हाथ में पकड़कर खुद को नंबर वन हीरोइन समझने की जुर्रत करती हैं। भले ही shakuntala devi फिल्म पूरी तरह परफेक्ट नहीं है, लेकिन Vidya Balan की परफॉर्मेंस में एक भी कमी ढूंढकर निकालना हंड्रेड परसेंट असंभव है। एक ऐसा कारनामा जो शायद हॉलीवुड में जन्म लेता तो सीधा ऑस्कर जैसे अवार्ड तक के सफर को आसानी से पूरा कर लेता, लेकिन ये बॉलीवुड है, यहाँ पे वो बिकता है जो करोड़ों कमाता है, वो नहीं जो सिनेमा को बदलने की ताकत रखता है। फिल्म की दूसरी खासियत छुपी हुई है उसमें डाले गए फेमिनिज्म वाले फॉर्मूला में। नहीं वो हाथ में शराब की बोतल उठाकर लड़कों को गाली देना नहीं, बल्कि खुद की एक अलग पहचान बनाने के लिए पूरी दुनिया से लड़कर आत्मनिर्भर बनना। shakuntala devi असल मायने में फेमिनिज्म शब्द की हकीकत हमारे सामने रखती है। जिस तरह फिल्म की पूरी कहानी सिर्फ मैथ्स के इर्द गिर्द ना घूमते हुए एक इंसान की बचपन से लेकर उसके जमीन से आसमान तक पहुंचने के सफर को हमारे सामने रखती है, वो shakuntala devi को एक मजेदार फिल्म बना देता है। इसमें रोमांस से लेकर दिल टूटने की कहानी भी है, माँ बेटी के बीच चलने वाली नोकझोंक भी है और किसी असाधारण सपने को सच्चाई बनाने में कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं उसका असली स्ट्रगल भी दिखाया गया है। फिल्म में डाले गए इमोशंस एकदम सूरज की रोशनी की तरह साफ और असरदार हैं, जो स्क्रीन के पार से भी आपकी आंखों को गीला कर सकते हैं। फिर चाहे एक बेटी की अपनी माँ से आज़ादी छीनने वाली लड़ाई हो या फिर सोसाइटी में चलने वाले मर्द औरत के अंतर के बीच पिसने का डर, या फिर सपने जब सर पे चढ़ जाते हैं तो घमंड का अंधा करने वाला नशा, हर एक चीज सीधा आपके दिल का दरवाजा खटखटा देती है। हाँ, लेकिन इतनी तारीफों के बावजूद फिल्म में कुछ छोटी मोटी खामियां भी हैं, जैसे सेकेंड हाफ में कहानी अपने रास्ते से थोड़ा भटक कर मैथ्स की दुनिया को पीछे छोड़कर बिना जरूरत वाले फैमिली ड्रामा के बीच में उलझ जाती है, जो एक माँ बेटी के रिश्ते से ज्यादा किसी हिंदी सीरियल का सीन लगती है। बात करूँ एक्टिंग की तो सान्या मल्होत्रा ने विद्या की परछाई में दबने के बावजूद एक दमदार परफॉर्मेंस दी है। उनके चेहरे पर झलकने वाला गुस्सा या फिर अपनी माँ से ना चाहते हुए भी नफरत, हर एक चीज बखूबी से स्क्रीन पर नजर आती है। Amit Sadh भी किसी से पीछे नहीं है, उनका रोल थोड़ा छोटा जरूर है, लेकिन कम टाइम में भी वो अपने अंदर कूट कूट के भरे हुए टैलेंट से आपकी मुलाकात कराने वाले हैं, जो किसी भी बड़े सुपरस्टार की कुर्सी खतरे में डाल सकता है। जीशु सेनगुप्ता असल मायने में फिल्म को विद्या के साथ कंधा देने का काम करते हैं और एक मजेदार कहानी के बीच में आपके चेहरे पर स्माइल लाना नहीं भूलते हैं। सीबा चड्ढा और इटालियन एक्टर लूका कलवानी फिल्म के छुपे हुए सरप्राइज हैं, जिनकी अहमियत कहानी में भले ही थोड़ी कम हो, लेकिन इनकी परफॉर्मेंस ने फिल्म में चार चांद लगा दिए हैं। तो यार कम शब्दों में बोलूं तो shakuntala devi को कोई मामूली पढ़ाई लिखाई वाली बोरिंग फिल्म समझने की गलती बिल्कुल मत करिएगा। ये फिल्म आपको मैथ्स के अलावा जिंदगी के ऊंचे नीचे रास्तों वाले सफर पर लेके जाएगी, जिसके एंड में आपके मुंह से सीटी और हाथ से तालियां ही बाहर निकलेंगी। मेरी तरफ से shakuntala devi को पाँच में से चार स्टार्स, एक स्टार फिल्म में रेट्रो जमाने को बेहतरीन तरीके से रिक्रिएट करने के लिए, एक स्टार मेन कहानी के पीछे मदर डॉटर वाला सबप्लॉट चालाकी से घुसाने के लिए, एक स्टार Vidya Balan की ऑस्कर डिजर्विंग परफॉर्मेंस के लिए और एक स्टार रियल फेमिनिज्म को फिल्म की शक्ल में हमारे सामने प्रेजेंट करने के लिए। बात करूं नेगेटिव्स की तो हाफ स्टार कटेगा क्लाइमेक्स में डाले गए टीवी सीरियल वाले कुछ सीन्स के लिए और हाफ स्टार सेकंड हाफ में भटकी हुई थोड़ी सी कमजोर और प्रिडिक्टेबल कहानी के लिए। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.